एक महिला दरोगा अपने पति के साथ कहीं जा रही थी, तभी रास्ते में उसे कुछ छोटे छोटे बच्चे भीख मांगते हुए दिखाई देते हैं। उन बच्चों को थोड़ी देर तक वो गौर से देखती रहती है, लेकिन तभी अचानक से उसकी आंखों से आंसू टपकने लगते हैं। अब जैसे उसका पति उसके आंसुओं को देखता है तो उससे रोने का कारण पूछता है और जैसे ही महिला दरोगा अपने पति को अपने रोने का कारण बताती है तो वह भी उसके साथ मायूस हो जाता है और उसकी आंखें भी छलकने लगती हैं। और इसके बाद वो दोनों फैसला करते हैं कि वो कभी भी अपने बच्चे पैदा नहीं करेंगे। दोस्तों, क्या वजह थी जो वो महिला दरोगा रोने लगी थी और क्यों उन लोगों ने ये फैसला किया था कि वो अपने बच्चे नहीं करेंगे? पूरी सच्चाई के बारे में जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। यह कहानी है दिल्ली की। दिल्ली के अंदर एक परिवार रहा करता है, जिस परिवार के अंदर दो पति पत्नी है। पति बैंक में मैनेजर है और पत्नी घर पर रहकर काम किया करती है। उनके माता पिता की मौत पहले ही हो चुकी है, तो परिवार के अंदर केवल वो दो ही जन हैं और पति अच्छा खासा कमाया करता है, उससे घर का गुजारा अच्छी तरह से हो जाया करता है। लेकिन दोस्तों, उन लोगों को एक समस्या थी। काफ़ी दिन उनकी शादी को हो गए थे और शादी के काफ़ी दिनों बाद तक भी उसकी पत्नी को कोई बच्चा नहीं हुआ था। तो इसी बात को लेकर जो बैंक मैनेजर पति था वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहा करता है। धीरे धीरे करके इसी तरह से समय बीत रहा था और तभी एक दिन अचानक जो बैंक मैनेजर पति था वो बैंक में अपने काम करने के लिए गया था और लंच टाइम जैसे ही होता है तो वो अक्सर एक दुकान पर चाय पीने के लिए चला जाया करता है जो बैंक के थोड़ी ही दूर है। तो उस दुकान पर जाकर वो चाय पिया करता है और दोबारा से बैंक में अपना काम करने लगता है। अब ऐसे एक दिन वो लंच के समय में उस दुकान पर चाय पीने गया था और चाय पीने के बाद जैसे ही वापस बैंक में घुसने वाला होता है तो तभी उसके पास एक छोटी सी छः सात साल की बच्ची आती है और वो उससे कहने लगती है कि अंकल बहुत जोर से भूख लगी है, कुछ खाना हो तो खाना दे दो। अब जो बैंक मैनेजर था उसका एक सिद्धांत था, वह अपनी कमाई में से हर महीने सौ रुपये गरीबों के लिए निकाला करता था, यानी कि उसे दान करना था। और ये उसने रूल बना रखा था कि हर महीने मुझे अपनी कमाई से सौ रुपये दान करने हैं। अब इसी वजह से जो बैंक मैनेजर होता है वो अपने जेब में हाथ डालता है, लेकिन उसकी जेब में सौ रुपये का ही नोट था। तो वह क्या करता है, उस सौ रुपये के नोट को निकाल कर उस लड़की को दे देता है और कहता है कि बेटा किसी दुकान से जाकर कुछ खा लो। ऐसा कहकर वो बैंक के अंदर चला जाता है। अब इसके बाद वह लड़की उस नोट को देखकर बड़ी हैरान हो जाती है, क्योंकि दोस्तों ये बात काफ़ी ज़्यादा पुरानी है। उस टाइम पर सौ रुपये की वैल्यू आज के हज़ार रुपये के बराबर थी। अब उसके बाद वह छोटी सी बच्ची उस बैंक मैनेजर के पीछे पीछे बैंक के अंदर घुसने लगती है, लेकिन तभी जो वहाँ का सिक्योरिटी गार्ड होता है वो उसे वहां से बाहर धकेल देता है और धमकाकर बाहर भगा देता है। अब इसके बाद वह बच्ची जाती है एक दुकान पर और दुकान पर जाने के बाद उन सौ रुपयों में से दस रुपये का खाना खा लेती है। अब दस रुपये का खाना खाने के बाद उसके पास नब्बे रुपये बच गए थे और वह इन पैसों को उल्टा उसी व्यक्ति को देना चाहती है और इसीलिए वह बैंक के दरवाजे के आसपास घूमने लगती है। थोड़ी देर में बैंक की छुट्टी हो जाती है और छुट्टी होने के बाद जैसे वो बैंक मैनेजर बाहर निकलता है तो उसके बाद वह लड़की एकदम से उसके पास आती है और कहती है कि अंकल ये लो आपके पैसे, शायद आपने मुझे ज़्यादा पैसे दे दिए थे और मैंने केवल दस रुपये का ही खाना खाया है, बाकी पैसे आप अपने रख लो।
अब इस चीज़ को जैसे बैंक मैनेजर देखता है तो एकदम से बहुत ज़्यादा आश्चर्य में पड़ जाता है, क्योंकि दोस्तों एक भिखारी से इस तरह की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। वह उन पैसों को ले लेता है और लेने के बाद वापस से अपना घर चला जाता है। लेकिन पूरे रास्ते पर उसके दिमाग में उस लड़की की छवि घूम रही थी। वह उस लड़की के बारे में सोच रहा था कि कितनी ईमानदार है, केवल दस रुपये का खाना खाया और बाकी पैसे मुझे लौटा दिए। हालांकि ये मुझे पैसे नहीं देती जब भी कोई दिक्कत नहीं थी। अब इसी चीज़ को सोचते सोचते वह अपने घर पहुंच जाता है और घर के अंदर जैसे एंट्री करता है तो उसकी पत्नी मिलती है। लेकिन आज जो बैंक मैनेजर था उसके चेहरे पर वो रौनक नहीं थी जो रोज के रोज रहा करती थी। आज उसका चेहरा परेशानियों से घिरा हुआ था। अब इस बात को देखकर पत्नी को समझने में जरा भी देर नहीं लगती कि ये कोई ना कोई समस्या में है और उसी वजह से इस तरह का मुंह इन्होंने बना रखा है। उसके बाद वह अपने पति से पूछने लगती है कि आखिर बात क्या है, आप इस तरह से क्यों बिहेव कर रहे हो। उसके बाद जो बैंक मैनेजर होते हैं वो उसे बता देते हैं कि इस तरह से एक लड़की को लंच में मैंने सौ रुपये दिए थे, उसने कहा था कि मुझे भूख लग रही है, लेकिन बाद में जब बैंक की छुट्टी हुई तो उसके बाद उसने मुझे नब्बे रुपये वापस लौटा दिए और कहा कि अंकल मैंने दस रुपये का पेट भर खाना खा लिया है। अब इस बात को सुनने के बाद जो उसकी पत्नी होती है वो भी एकदम से भावुक हो जाती है और उससे पूछने लगती है कि वो लड़की दिखने में कैसी थी। तो वह कहने लगता है कि बच्चे जैसे होते हैं वैसी ही बच्ची थी। तो वो कहने लगती है कि क्यों ना हम ऐसा करें, हम उस बच्ची को गोद ले लें। अब इस बात को सुनने के बाद जो बैंक मैनेजर है वो भी एकदम से कहने लगता है अपनी पत्नी से कि तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। दोनों पति पत्नी उस बच्ची को गोद लेने के लिए तैयार हो जाते हैं और तभी के तभी बैंक मैनेजर अपनी कार निकालता है और सीधा वहीं उसी बैंक पे पहुंच जाता है और वहां पर जाकर उस लड़की को ढूंढने लगता है। लेकिन दोस्तों वो लड़की अब यहाँ से जा चुकी थी और उसे थोड़ी देर ढूंढने के बाद वो लोग वापस आ जाते हैं। वापस आने के बाद वो लोग व्याकुल हैं कि कहीं ना कहीं वो लड़की उन्हें मिल जाए और उनका बच्चे का सपना भी पूरा हो जाएगा, क्योंकि अब वो लोग इलाज करवा करवा कर भी थक गए थे। तो इसी वजह से उन्होंने उस लड़की को गोद लेने का फैसला लिया था। दूसरे दिन सुबह सुबह बैंक से छुट्टी ले लेता है और इसके बाद दोपहर के उसी समय जिस समय उस लड़की को उसने पैसे दिए थे उसी समय उस बैंक के सामने पहुंच जाता है अपनी पत्नी के साथ। वहां जाने के बाद वो लड़की उन्हें मिल जाती है और जैसे ही लड़की उस अंकल को देखती है तो एकदम से फिर से उसके पास आती है और कहती है कि अंकल भूख लगी है, खाने के लिए कुछ दे दो। अब इस बात को सुनकर जो बैंक मैनेजर की पत्नी थी वो उसे अपने पास बुलाती है और कहती है कि बेटा तुम यहाँ पर रहती कहाँ हो? तो वो कहती है कि यहीं पर एक अंकल आंटी है, मैं उनके साथ ही रहकर सो लिया करती हूँ और वो लोग भी मेरी तरह भीख मांगा करते हैं। तो इसके बाद बैंक मैनेजर की पत्नी उस लड़की को लेकर उन अंकल आंटी के पास जाने लगती है और वहां पर जाकर देखती है कि वो लोग भी भीख मांगा करते हैं और ये बच्ची उन्हीं के साथ रहा करती है। तो बैंक मैनेजर की पत्नी उन लोगों से पूछती है कि ये लड़की कौन है और इसके माता पिता कहाँ हैं। तो वो लोग बताते हैं कि ये बचपन से अनाथ है और इसका कोई भी नहीं है इस दुनिया में, हमारी तरह ये भी भीख मांगा करती है और इसी तरह से अपने समय को व्यतीत करती है। तो महिला उनसे पूछने लगती है क्या हम इस लड़की को अपने साथ ले जा सकते हैं, हमारा कोई बच्चा नहीं है और मैं इसे पाल पोस कर बड़ा करना चाहती हूँ। इसके बाद वह लोग भी उनसे कह देते हैं कि कोई बात नहीं, अगर आप ले जाना चाहती हो तो आप बेशक से ले जा सकती हो। बैंक मैनेजर की पत्नी उस लड़की से भी पूछती है कि बेटी तुम हमारे साथ चलना चाहोगी, वहां पर तुम्हें रहने के लिए घर मिलेगा, अच्छे अच्छे कपड़े होंगे और पेट भर खाना मिलेगा।
अब जैसे ही बच्ची खाने का नाम सुनती है तो एकदम से उनके साथ चलने के लिए तैयार हो जाती है। उसके बाद बैंक मैनेजर और उसकी पत्नी उस बच्ची को अपने साथ बैठाते हैं और बैठाने के बाद अपने घर लाने लगते हैं। उसके बाद दोनों पति पत्नी उस बच्ची को लेकर अपने घर जाते हैं और वहां जाने के बाद अपने साथ उस लड़की को रखने लगते हैं। दूसरे दिन पंडित को बुलाते हैं। पंडित को बुलाने के बाद उसका नामकरण किया जाता है और दोनों पति पत्नी उसका नाम प्रिया रखते हैं। अब प्रिया को वो अपनी बच्ची समझकर पालने लगते हैं। इधर जो प्रिया थी वह भी उनको मम्मी पापा कहकर बुलाया करती और धीरे धीरे इसी तरह से समय बीतता है। मोहल्ले में जब ये बात पता चलती है तो लोग भी बड़ी खुशियां मनाते हैं कि चलो अच्छा हुआ इनके यहाँ भी संतान आ गई है। इन लोगों ने भले उसको गोद लिया हो, चाहे वो कैसी भी कंडीशन में हो, लेकिन अब इनका परिवार कंप्लीट हो गया है। धीरे धीरे समय बीतता है और समय के साथ साथ दोनों पति पत्नी उसका एक अच्छे से स्कूल में एडमिशन करा देते हैं और उस स्कूल में रहकर प्रिया पढ़ने लगती है। अब इस बात को तेरह साल बीत गए थे और तेरह साल के अंदर प्रिया ने अपनी स्कूली एजुकेशन कंप्लीट कर ली थी। लेकिन दोस्तों इस दौरान प्रिया को बहुत कुछ सहन करना पड़ा था, क्योंकि उसके स्कूल के कुछ बच्चों को भी ये पता चल गया था कि इस लड़की को इस तरह से गोद लिया गया है और ये इधर उधर भीख मांगा करती थी। तो कुछ बच्चे जो उसके मोहल्ले के थे वो वहां पर उस लड़की को चिढ़ाया करते थे और इन सभी चीजों को सुनते हुए प्रिया बड़ी हुई थी। उसको अपने बारे में पूरी बातें पता थी कि मैं किस तरह से मेरे माँ बाप ने गोद ली हूँ और गोद लेने के बाद मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है। लेकिन दोस्तों प्रिया के माता पिता ने कभी भी उसे ये चीज महसूस नहीं होने दी थी। उन्होंने अपने बच्चे से बढ़कर उससे प्यार किया था और उसकी सभी ख्वाहिशों को पूरा किया करते थे। अब स्कूल एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद उसके पिता उससे पूछते हैं कि बेटी आगे क्या करने का इरादा है। तो उसके बाद जो प्रिया होती है उसके दिमाग में वो सभी बातें घूम रही थी और उसने ठान लिया था कि उसे किसी अच्छी सी सरकारी नौकरी को लगना है ताकि जो लोग उसके बारे में बात बनाया करते हैं उनका मुंह बिल्कुल से बंद हो जाए, क्योंकि वो लोग उसको नीचा दिखाने के लिए ये सब कुछ कहा करते थे और इसी वजह से वो इस सरकारी नौकरी का फैसला अपने दिमाग में कर चुकी थी। तो वह अपने पिता से कहती है कि पिताजी मुझे सरकारी नौकरी लगनी है और इसके लिए चाहे मुझे कितनी ही मेहनत करनी पड़े। उसके बाद उसके पिता उससे कहते हैं कि ठीक है बेटी, अगर तू ऐसा ही चाहती है तो ऐसा ही ठीक है। उसके बाद प्रिया अपनी आगे की पढ़ाई करती है और धीरे धीरे इसी तरह से समय बीतने लगता है। लगभग तीन चार साल वो लगातार मेहनत करती है और मेहनत करने के बाद उसका नंबर एक सरकारी नौकरी में पड़ जाता है। वह एक महिला दरोगा बन गई थी। अब इस बात की खबर जैसे प्रिया के माता पिता को लगी थी तो वो लोग बड़ी खुश होते हैं। खुश होने के बाद वह पूरे मोहल्ले में मिठाइयां बंटवाते हैं और सभी लोगों में इस बात का ढिंढोरा पीटते हैं कि मेरी बेटी आज एक महिला दरोगा बन गई है। अब इस बात को सुनने के बाद जब मोहल्ले में चारों तरफ इस बात का नाम हो जाता है तो वो बच्चे जो उसके साथ स्कूल में पढ़ा करते थे और वो अभी तक कामयाब नहीं हुए थे और इधर जो प्रिया थी वो एकदम से कामयाब हो गई थी, तो उनके मुंह भी बंद हो जाते हैं और वो अपने आप ही लज्जित हो जाते हैं। अब इसके बाद जो प्रिया होती है वो ट्रेनिंग के लिए चली जाती है और वहां पर कुछ दिनों तक उसकी ट्रेनिंग होनी थी। अब माता पिता घर के अंदर अकेले रह जाते हैं, लेकिन दोस्तों माता पिता अपनी बच्ची से और बच्ची अपने माता पिता से बेइंतहा प्यार किया करते थे और इसी कारण से रोज एक बार वो अपनी बेटी से बात जरूर किया करते थे।
इसी तरह से समय बीत रहा था, उसकी ट्रेनिंग को ख़त्म होने में दस से पंद्रह दिन ही रह गए थे और तभी अचानक से प्रिया का फ़ोन मिलने से बंद हो जाता है। उसके बाद उसके पिता बार बार उस पर ट्राई करते हैं लेकिन उसका फ़ोन नहीं मिल रहा था और यह बात जैसे प्रिया की माँ को पता चलती है तो वह इस बात की बहुत ही ज़्यादा फिक्र करने लगती है। अब वह बार बार ट्राई करते हैं और लगभग दो दिन उनको फ़ोन मिलाते हुए हो गए थे तो उनसे रहा नहीं जाता और जो प्रिया की माँ होती है वो अपने पति से कहती है कि जल्द से जल्द गाड़ी निकालो, हमें बेटी को देखने जाना होगा, वो ना जाने किस मुसीबत में और किस वजह से उससे हमारी बात नहीं हो पा रही। उसके बाद प्रिया के माता पिता अपनी कार निकालते हैं और कार निकालने के बाद जल्दबाजी में अपने घर से निकलकर उस ट्रेनिंग सेंटर के लिए जाने लगते हैं जहां पर प्रिया ट्रेनिंग कर रही थी। लेकिन दोस्तों अचानक से रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट होने के कारण उन दोनों को हॉस्पिटल में जाना पड़ता है। प्रिया के पिता को तो बहुत कम चोट आई थी लेकिन उसकी मां आई सी यू में भर्ती हो गई थी और उसकी हालत काफी ज्यादा नाजुक थी। प्रिया का पिता बहुत ही ज्यादा हैरान है और परेशान है। वो सोच रहा है कि मैं आखिर करूं तो क्या करूं, यहां पर पत्नी की देखभाल करूं या अपनी बेटी को देखने के लिए जाऊं। तभी अचानक से उसका फोन रिंग करता है और सामने स्क्रीन पर नंबर था प्रिया का। अब वह फोन उठाता और फोन उठाने के बाद अपनी बेटी से पूछने लगता है कि बेटी पिछले दिनों से तुम्हारा फोन क्यों नहीं लग रहा था। तो वह बताती है कि पिताजी मेरा फोन खराब हो गया था, इसे बनने के लिए डाल रखा था और आज जैसे ही बनकर आया है तो उसके बाद सीधा मैंने सबसे पहले आपको ही फोन किया है। उसके बाद उसका पिता अपनी पत्नी की हालत को देखकर काफ़ी ज़्यादा परेशान था और वह बेटी से कहता है कि ठीक है बेटी, तुम अच्छे से अपनी तैयारी कर लो और उसके बाद जल्द से ट्रेनिंग करके वापस आ जाओ। लेकिन तभी जो प्रिया है वो अपनी माँ से बात करने की जिद करने लगती है, कहती है कि पिताजी मेरी माँ से बात कराओ। तो उसके बाद उसका पिता इन सभी बातों को सुनकर एकदम भावुक सा हो जाता है क्योंकि उसकी पत्नी की हालत बहुत ही ज़्यादा नाजुक थी और इन सभी चीज़ों के बारे में अपनी बेटी को नहीं बताना चाहता था। अगर ट्रेनिंग में उसको ये बात पता चलेगी तो उसकी ट्रेनिंग पर इस चीज़ का कोई ना कोई फर्क पड़ जाएगा। तो वह अपनी बेटी को नहीं बताता है और चुपचाप उस फोन को काट देता है। इसके बाद प्रिया बार बार उसके पास फोन करती है लेकिन उसका पिता फोन नहीं उठा रहा था। उसके पिता की आंखों में आंसू आ गए थे अपनी पत्नी की हालत को देखकर और इधर अपनी बेटी की हालत को देखकर, क्योंकि उसकी बेटी भी अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार किया करती थी और वह उससे बात करने के लिए बहुत ज़्यादा बेकरार थी। अब जब प्रिया का फ़ोन उसका पिता नहीं उठाता है तो अपने एक साथ की लड़की के फ़ोन से फ़ोन करती है और फ़ोन करने के बाद सबसे पहले फ़ोन उठाती है, अपने पिता को अपनी कसम दे देती है और कहती है कि पिताजी आखिर बात क्या है, आप मुझे बता दीजिए, वरना मैं अभी के अभी यहाँ से छोड़कर सब कुछ घर आ रही हूँ। अब पिता जैसे इस बात को सुनता है तो वह फूट फूट कर रोने लगता है और कहता है कि बेटी जब तेरा फ़ोन नहीं मिला था तो हम लोग तुझसे मिलने के लिए आ रहे थे और उसी टाइम पे हम दोनों का एक्सीडेंट हो गया, तेरी माँ की हालत बहुत ज़्यादा सीरियस है और वो आई सी यू में भर्ती है। अब इस बात को सुनने के बाद प्रिया उससे पूछती है कि कौन सा हॉस्पिटल है और कौन सी जगह पर आप लोग भर्ती हो, तो प्रिया का पिता उसे एड्रेस दे देता है। इसके बाद प्रिया अपने वहां से अफसरों से बात करने के बाद सीधा छुट्टी लेती है और छुट्टी लेने के बाद सीधा उस हॉस्पिटल में पहुंच जाती है। वहां जाने के बाद जैसे प्रिया के पिता प्रिया को देखते हैं तो एकदम से फूट फूट कर रोने लगते हैं और अपने पिता को रोता हुआ देखकर प्रिया भी फूट फूट कर रोने लगती है।
दोनों बाप बेटी गले मिलते हैं और गले मिलने के बाद बेटी अपने पिता के आंसुओं को पोंछती है और पिता अपनी बेटी के आंसुओं को पोंछता है। और प्रिया पूछती है कि माँ की तबीयत कैसी है, कहाँ है माँ, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। तो इसके बाद से बताते हैं कि तुम्हारी माँ अभी आई सी यू में है और थोड़ी देर बाद उनसे मिलने का समय हो जाएगा, उसके बाद तुम उनसे जाकर मिल सकती हो। क्योंकि प्रिया की माँ को भी बहुत बेकरारी से अपनी बेटी का इंतजार था। और उसके बाद जैसी थोड़ी देर बाद मिलने का समय होता है तो प्रिया आई सी यू के अंदर जाती है। वहां पर उसकी माँ के सर में पट्टियां बंधी हुई थी और उसको ऑक्सीजन लगी हुई थी। अब प्रिया जैसी अपनी माँ की ऐसी हालत देखती है तो वो अपने आंखों के आंसुओं को नहीं रोक पाती और वहीं पर फूट फूट कर रोने लगती है। अपनी बेटी की ऐसी हालत को देखकर जो माँ होती है उसकी आंखों से भी आंसू छलकने लगते हैं। अब बेटी अपनी माँ के आंसुओं को पोंछती है। इतनी ही देर में वहां पर जो देखभाल करने वाला व्यक्ति था वो आ जाता है और उनसे बाहर जाने के लिए कहने लगता है। अब प्रिया जैसे आई सी यू से बाहर निकलती है तो बाहर जाते ही उसका पिता उसे मिलता है, जो अब तक अपने आप को उस गम से बाहर निकाल चुका था। और वह अपने बेटी को अपनी कसम देता है और कहता है कि बेटी तुझे मेरी कसम है, तू फौरन से अपनी ट्रेनिंग पर चले जा और वहां जाकर अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट करे। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ कुछ गड़बड़ हो और गड़बड़ होने के कारण तुम्हारे हाथ से सरकारी नौकरी निकल जाए जिसका तुमने सपना देखा था। उसके बाद प्रिया जाना तो नहीं चाहती, लेकिन उसके पिता ने कसम दे दी है तो वह दोबारा से उस ट्रेनिंग सेंटर पर चली जाती है और वहां जाकर दोबारा से अपनी ट्रेनिंग को पूरा करने लगती है। दस पंद्रह दिन के बाद उसकी मां की तबीयत भी नॉर्मल हो जाती है और उसका पिता लगातार उसे फोन पर उसकी मां के बारे में बताता रहता है। और प्रिया की जो ट्रेनिंग थी वो कंप्लीट हो गई थी। इतने ही दिनों में इधर जो प्रिया की मां थी वो भी अच्छी तरह से स्वस्थ हो गई थी और उसको घर शिफ्ट कर दिया गया था। अब प्रिया की जब ट्रेनिंग कंप्लीट हुई थी उसके बाद वो दरोगा बन गई थी और दरोगा बनने के बाद जैसे वो अपने घर आती है तो उसके माता पिता उसके दरोगा बनने की खुशी में सभी मोहल्ले को दावत खिलाते हैं और घर के अंदर एक अलग ही खुशियों का माहौल बन जाता है। इसके बाद परिवार हंसी खुशी रहने लगता है और प्रिया के पिता प्रिया की शादी की चिंता करने लगते हैं। वह उससे कहते हैं कि बेटी अब तू जवान हो गई है और अब हमें तुम्हारी शादी करनी है। अब शादी की बात जैसे प्रिया के सामने आती है तो प्रिया अपने माता पिता से मना करती है शादी के लिए और कहती है कि मैं आपके पास ही रहूंगी और आपकी सेवा किया करूंगी, क्योंकि आप लोगों ने मेरी जिंदगी बदल दी और मैं आपको छोड़कर कहीं भी नहीं जाऊंगी। लेकिन तभी उसके पिता उससे कहते हैं कि बेटी जवान बेटी को घर में रखना अच्छी बात नहीं है, लोग तरह तरह की बातें बनाने लगेंगे। उसके बाद प्रिया के पिता उसके लिए एक अच्छा सा लड़का ढूंढते हैं जो अच्छा खासा कमाता था और उससे उसकी शादी करा देते हैं। अब शादी होने के बाद प्रिया अपने पति के साथ रहा करती है। उसके माता पिता अपने घर के अंदर अच्छी तरह से रहा करते हैं और कई बार अक्सर वो उनसे मिलने के लिए आया करती है। अब तभी एक दिन अचानक से प्रिया अपने पति के साथ कहीं जा रही थी और रास्ते में उसे भीख मांगते हुए छोटे छोटे बच्चे दिखाई देते हैं। उनको देखने के बाद वह फूट फूट कर रोने लगती है और जैसे उसका पति उसे रोता हुआ देखता है तो उससे उसका रोने का कारण पूछता है। तो प्रिया अपनी पूरी कहानी अपने पति को बताती है और उसका पति जैसे इन सभी बातों को सुनता है तो उसकी आंखों से भी आंसू निकलने लगते हैं और वो भी प्रिया की कहानी को सुनकर भावुक सा हो गया था।
उसके बाद प्रिया अपने पति से कहती है कि मैं तो ये चाहती हूँ कि हम लोग भी बच्चा पैदा ना करें, ऐसे ही किसी बच्चे को हम भी गोद लेंगे और उसी के साथ अपना परिवार कंप्लीट करेंगे। अब इस बात को सुनकर जो उसका पति था वो भी इस बात के लिए एग्री हो जाता है और कहता है कि प्रिया जैसा तुम कह रही हो वैसा ही हम लोग भी करेंगे। उसके बाद जो प्रिया का पति होता है वो प्रिया के माता पिता को भी बुढ़ापे में अपने पास ले आता है और वहीं पर अपने माता पिता के साथ रखकर उनकी सेवा करने लगता है। तो दोस्तों ये थी कहानी एक लड़की की जो कभी भीख मांगा करती थी और आज वो एक महिला दरोगा है। आप क्या कहना चाहते हो प्रिया के बारे में, आप क्या कहना चाहते हो प्रिया के पिता के बारे में, आप क्या कहना चाहते हो प्रिया के पति के बारे में? आपकी जो भी राय कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, लोगों के साथ शेयर कर सकते हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमें और भी ज़्यादा हौसला मिल सके। इन कहानियों को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना बिल्कुल भी नहीं है। यह कहानी आपको इसलिए सुनाई जाती है ताकि आप लोग इन कहानियों में से कुछ ना कुछ सीख सको और अपने जीवन में उस चीज़ को अप्लाई कर सको। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।